Hi, welcome back NERGA fashion. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि कम कपड़े में आप किस तरीके से डिज़ाइनर कुर्ति बना सकते हैं। मैंने ये बुटनेक बनाई है, वो भी शोल्डर कट, और ये 1.5 मीटर कपड़े में बनाया है और ये टपेटा का फैब्रिक है। आप ये देख सकते हैं। अगर वीडियो आप पूरा देखिएगा, अगर आप सिंपल कुर्ती जल्दी बनाना सीखना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा एंड तक, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए, सबसे पहले हम कपड़े की विड्थ नापेंगे, यानी जितनी इसकी लंबाई है और चौड़ाई है वो दोनों हमें नापनी है, क्योंकि कितने में ये कितनी साइज़ का बन सकता है। तो इसकी लंबाई हमारी 56 है, यानी इसकी लेंथ इनफ है। 1.5 मीटर कपड़े में आप 30 साइज़ से लेके तो 36 साइज़ या 38 साइज़ तक का इसमें आराम से बन सकता है। बस ये है कि मार्जिन 38 वाले में थोड़ी कम रहेगी, बाकी अगर आप बनाएंगे तो आसानी से बन जाएगा। तो देखिए, इस तरीके से हमने एक फोल्ड करने के बाद डबल फोल्ड किया, उसके बाद फिर इस तरीके से कपड़े को एक जैसा किया है। अगर आप इस पर पहले प्रेस कर लेंगे तो आपको cutting करने में आसानी होगी। तो ये देखिए, 4 फोल्ड करने के बाद हम सबसे पहले लेंथ देख लेंगे। मेरे केस में मुझे तैयार 40 चाहिए तो मैं 1.5 इसमें मार्जिन रखूँगी। अगर आप चाहें तो आपके मार्जिन आपके अनुसार या आपके कपड़े के अनुसार आप रख सकते हैं कि आपके पास कितना कपड़ा है और आपको कितनी मार्जिन चाहिए। तो ये देखिए, इस तरीके से आप चाहे तो स्केल से लाइन ड्रॉ कर लीजिए, मैंने सिंपली हाथ से कर ली है। अब यहाँ से हम शोल्डर लेंगे। शोल्डर आपको हमेशा कुर्ती में ध्यान रखना है कि शोल्डर आपको पूरा लेना है। आप ये देखिए, शोल्डर मैंने 7.5 लिया है और आर्म होल भी हम 7 इंच लेंगे। अगर आप पूरा शोल्डर लेते हैं तो आपकी कुर्ती में खिंचाव नहीं आता है और कुर्ती अच्छी फिटिंग की बनती है। तो ये देखिए, जितना मैंने शोल्डर लिया उससे हाफ इंच कम करते हुए मैंने आर्म होल लिया है। अब इसे भी इस तरीके से स्ट्रेट कर देंगे। और चेस्ट के लिए हमें चेस्ट का चौथा हिस्सा लेना है। आपके केस में जितना भी आपका चेस्ट साइज़ हो उतना आप लीजिएगा और उसमें जितना आप 2 इंच 1.5 इंच जितना आपके अनुसार मार्जिन रखना चाहते हैं रख सकते हैं। मैंने ये 34 के साइज़ की बनाई है, उसके अनुसार लिया है। अब यहाँ से हम आर्मोल के साइज़ से नीचे 7 इंच पे एक लाइन बना देंगे। यहाँ हम वेस्ट यानी कमर का मार्जिन करेंगे। मेरे केस में कमर 28 है, तो 28 हम कमर का साइज़ रखेंगे और उसमें हाफ इंच का लूजिंग देंगे और वही हम 2 इंच की इसमें मार्जिन रखेंगे। अब यहाँ से भी आपको एक बार 7 इंच मार्क कर लेना है। ये देखिए, क्योंकि तीनों में हमें चेस्ट साइज़ से लेके तो हिप साइज़ तक तीनों का डिफरेंस जो होगा वो 7-7 इंच होगा, यानी चेस्ट से कमर 7 और कमर से हिप के साइज़ के बीच का 7। और आपको हमेशा हिप का जो निशान है वो हाइट के ऊपर मेज़र रहता है। अधिकतर 20 से तो 21 या 20 2 तक ही रहता है, इससे अधिक नहीं होता है। ये बहुत कम केस होता है जिसमें हिप की लिए जो निशान हम लगाते हैं उसमें लंबाई बढ़ती है। तो इस तरीके से यहाँ भी हम सभी लाइनों को स्ट्रेट कर देंगे। और हिप में भी आपको हिप का फोर्थ पार्ट लेना है और मार्जिन आप 1.5 या 2 इंच आप आपके अनुसार ले सकते हैं। और बस सिंपल इसे इस तरीके से निशान लगा लेना है। अब नीचे हम बॉटम की जगह निशान लगाएंगे। तो जितना हम हिप साइज़ का लेते हैं उतना ही हमें बॉटम में भी निशान लगाना है। इसका फ़ायदा हमें ये रहता है कि हमारी कुर्ती के कभी कान नहीं निकलते। कान निकलना यानी जो तिरछापन होता है, जिस तरीके से कपड़े में होता है उसे हम कान निकलना कहते हैं, सेम वही प्रोसेस होती है। तो हिप की साइज़ का और बॉटम का दोनों हमें सेम मार्जिन रखना है और दोनों का इस तरीके से निशान लगा लेंगे। अब ये देखिए फ्रंट की गोले हम देंगे 1 इंच और 1.5 यानी 1.5 इंच हम बैक साइड की गोलाई देंगे। तो उसके लिए अगर आप चाहे तो यहाँ चेस्ट लाइन के यहाँ से इसका हाफ कर सकते हैं और आर्मोल का हाफ करते हुए दोनों को आप मिला देंगे तो ये परफेक्ट आपका राउंड शेप बन जाएगा। अब हम गले की मार्किंग करेंगे। तो गले पे मैं बुटने गला रख रही हूँ, तो मैंने इसमें 4 इंच लंबाई रखूँगी और 3 इंच इसमें, सॉरी 4 इंच चौड़ाई रखूँगी, 3 इंच इसमें लंबाई रखूँगी। आप आपके अनुसार रख सकते हैं। मुझे बुटने गला चाहिए था जो कि हमारे गले से बिल्कुल सटा हुआ रहता है। बस एक सिंपल सा हम चेन या फिट गले की माला वगैरह जो भी आप पहनना चाहते हैं वो पहन सकते हैं। कि 3 इंच में हमारी जो गहराई है यानी जो चौड़ाई है वो कम ही आती है, जिससे बुटने का हमारा बहुत खूबसूरत दिखता है। और इस तरीके से हाफ इंच की हम गोलाई दे देंगे, यानी डाउन करेंगे, शोल्डर डाउन कर रहे हैं। अगर आप शोल्डर डाउन नहीं करना चाहें तो जब आप सिलाई लगाते हैं उस वक्त आप देखना कि अधिकतर हमारी कुर्तियों में तिरछी सिलाई लग जाती है शोल्डर के यहाँ, तो वो वही कारण होता है कि या तो आप शोल्डर डाउन कर लीजिए या फिर उस वक्त सिलाई लगाते वक्त कर सकते हैं। तो इस तरीके से सभी निशानों को मिलाने के बाद हम cutting कर लेंगे। अब इसके जो बचा हुआ पार्ट है उससे हम आस्तीन cutting करेंगे। तो ये देखिए जो मैं हमारे पास बचा हुआ टुकड़ा था वो कुछ इस तरीके से है, तो इसे हम 4 फोल्ड करके रख लिया है। ये 2 पार्ट हमारे पास ओपन है और एक क्लोज है, यानी हमारे पास ये 4 फोल्ड मिल चुका है। अब इससे हम हमारे पहले चौड़ाई नाप लेंगे। जितनी आपका चेस्ट साइज़ हो उतना आपको रखना है। उसके बाद आप देख लीजिए 1.5 इंच मिनिमम होना चाहिए, तो या फिर 1 इंच भी होगा तो आपके आस्तीन के लिए इनफ होता है। अब यहाँ से हम 2.5 इंच ऊपर की ओर उठाएंगे और एक लाइन बना देंगे।
और सेम उसी तरीके से जिस तरीके से चेस्ट का 4 पार्ट लिया था उसी तरीके से इसमें भी चेस्ट का 4 पार्ट लेंगे और 1.5 मार्जिन रख कर इसे भी निशान लगा लेंगे। लेंथ आप आपके अनुसार रख सकते हैं। मैं 10 इंच रखूँगी और इसमें 1 इंच का मार्जिन दूंगी, क्योंकि नीचे हम सिंपल फोल्ड कर रहे हैं तो 1 इंच का मार्जिन इनफ होता है। तो उसके बाद इस तरीके से देखिए मैंने एक इंच का मार्जिन रखा है। अब यहाँ पर हमको बॉटम में आपकी जो गोलाई है वो रखना है। आपको जितनी आपकी गोलाई हो, गोलाई का 4 पार्ट लेते हुए इस तरीके से आपको मार्किंग कर लेना हो। मार्जिन आप आपके अनुसार ही लीजिए। और इस तरीके से सिंपल हमारी ये आस्तीन कट हो चुकी है। अगर आप चाहते हैं कि शोल्डर कट आस्तीन डिपली में किस तरीके से कटिंग करते हैं तो उसका मैं पर्सनल वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। तो ये देखिए हमारी आस्तीन कट चुकी है। और इस तरीके से मैंने इसका लाइनिंग भी कट कर लिया, क्योंकि टपेटा का फैब्रिक है और सिलाई करने पर ये थोड़ा सा इकट्ठा यानी सल छोड़ सकता था, इसलिए मैंने मेरे पास लाइनिंग रखा हुआ था तो मैंने सेम कपड़े पर रखकर इसे लाइनिंग को भी कट कर लिया है। अगर आप चाहे तो टपेटा के कपड़े में लाइनिंग की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन हम जब लगा लेते हैं तो कुर्ती हमारी फिटिंग में दिखती है। तो ये देखिए मैंने आपको शोल्डर पे और आर्मोल पे सिलाई लगानी है और उसके बाद आपको इस पर नोचेस लगाना है। आपको शोल्डर जॉइन करना है और आर्मोल पे भी सिलाई लगानी है अगर आप लाइनिंग लगा रहे हैं तो, उससे हमारी फिनिशिंग रहती है। और नोचेस लगाते वक्त आपको ध्यान रखना है कि सिलाई कटे ना। और बस अब जब हम इसे टर्न करेंगे यानी हम इस पर सीधा करेंगे, उसके बाद फिर हमें एक बार प्रेस सिलाई लगानी है या फिर आप प्रेस भी कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा ये लाइनिंग के साथ अटैच पूरा होता है। जब हम इस प्रेस की सिलाई लगाएंगे या फिर प्रेस कर लेंगे तो ये जो बारीक बारीक चुन्नटें आपको दिख रही है ये नहीं दिखेगी। अब इसी तरीके से जो बैक पार्ट है उसको भी हमने रेडी कर लिया है सिलाई लगाकर, और इसे भी हम टर्न कर कर सीधा कर लेंगे। अब एक पार्ट हम नीचे की साइड रखेंगे, यानी हमें फ्रंट की भी राइट साइड अंदर की साइड रखनी है और इस पर भी प्रेस सिलाई लगानी है। और इसके ऊपर अब हम बैक साइड रखेंगे, यानी दोनों की जो राइट साइड है वो अंदर की साइड रहेगी और रॉन्ग साइड वो बाहर की साइड रहेगी। तो इन दोनों को मिलाते हुए हमें शोल्डर जॉइन करना है और शोल्डर जॉइन के साथ ही हमें साइड में भी सिलाई लगाना है, जैसे कि आप देख रहे हैं। और मैंने रॉन्ग साइड पे इसलिए वाइट धागा लगाया ताकि आपको समझाने में मुझे आसानी रहे। तो देखिए मैंने यहाँ से भी जॉइन कर लिया और शोल्डर भी जॉइन कर लिया। अगर आप चाहे तो बिना आस्तीन का भी आप पहन सकते हैं। और यहाँ हमें चौक बनाना है।
तो आप ये देखिए, इस तरीके से हमने कुर्ती को रेडी किया है। आप चाहे तो इस तरीके से पहन सकते हैं। और भी यहाँ चौक बनाना है हमें, तो इस तरीके से लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों को साथ में रखते हुए हाफ इंच का फोल्ड करेंगे, फिर हाफ इंच फोल्ड करेंगे और इस पर हमें सिलाई लगा देनी है और वो सिलाई हमें दोनों साइड लगानी है। ये देखिए आप, और इसी तरीके से हम तीनों पल्ले पे हम सिलाई लगा लेंगे। और देखिए हमारे पास ये हाफ इंच की गैपिंग के बीच में ही हमने चौक बनाया है और यही प्रोसेस हमें तीनों पल्ले में करनी है। यानी एक कुर्ती में 4 चौक बनाने पड़ते हैं हमें, उसमें से मैंने एक बनाया है और 3 बाकी हम इसी तरीके से बनाएंगे। और आगे जो बॉटम का हिस्सा है उसे भी हम सिंपल इस तरीके से फोल्ड करेंगे। अगर आप चाहे तो चौक बनाने का वीडियो भी मैं जल्दी ही लेकर आऊँगी, जिसमें आपको आसानी से चौक बनाना आ जाएगा। अब बात करते हैं हम आस्तीन की। तो देखिए बिना आस्तीन के भी कुर्ती बहुत सुंदर लग रही है। बस आप इसमें हमें फिटिंग डालनी है, तो फिटिंग डालने के बाद हम इसे पहन सकते हैं। और अब यहाँ पर हम इस तरीके से सिलाई ओपन कर लेंगे, क्योंकि हमने साइड में फिटिंग लगा दी थी। अब हम आस्तीन लगाएंगे। तो आस्तीन के लिए मैंने इसमें चौक नहीं, सॉरी लाइनिंग नहीं लगाया है और इसमें मैंने शोल्डर कट बनाई है। तो ये देखिए यहाँ से हम मार्किंग करते हुए यहाँ पर आप चाहे तो पिनअप कर सकते हैं या चाहे तो आप कच्ची सिलाई हाथ से लगा लीजिए अगर आप बिगनर हैं तो। और इसी तरीके से इधर भी हम मार्किंग कर लेंगे, अगर जो एक्स्ट्रा होगा उसे हम बाद में कट कर सकते हैं। पहले कच्ची सिलाई करते हुए आप कर सकते हैं या फिर आप इस तरीके से रखते हुए राइट साइड दोनों का अंदर है और यहाँ पर हम इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। और मैंने शोल्डर कट की जो गहराई है वो 1.5 यानी जो इसकी चौड़ाई है वो 1.5 इंच ली है और लंबाई मैंने इसकी 3 इंच ली है। अब इसको दोनों को अंदर साइड रखते हुए इस तरीके से हम
ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ सिलाई लगाई है और जो एक्स्ट्रा रहे उसे आप बाद में कट कर सकते हैं। और इसी तरीके से यहाँ आकर हमने रोक दी। आप चाहे तो सबसे पहले इस तरीके से मार्क कर लीजिए कि आपको कितनी दूरी पे कौन सा कट रखना है। और सिंपल इस तरीके से हमने सिलाई लगा ली। अब इसे हम स्ट्रेट कर देंगे। ये स्ट्रेट करने के बाद ये इस तरीके से आप देखिए हमें इसे शोल्डर को दोनों को इस तरीके से मिलाना है। और जो भी हमारा एक्स्ट्रा पार्ट निकल रहा है उसे हम यहाँ से कट कर देंगे। हम इस तरह भी आस्तीन लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमारी जो कुर्ती है वो पूरी कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं हम अगले वीडियो में।